Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन बिहार से रिलेटेड, जो कि बिहार में जितने भी होने वाले एग्जाम है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे वो 70वीं बीपीएससी हो, सीडीपीओ हो या फिर बीएसएससी या बीएसएससी सीजीएल हो, इन सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। क्वेश्चन है पहला कि बिहार के किस बच्चे को वर्ष 2024 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन डी, मोहम्मद हुसैन को। 22 जनवरी 2024 को विज्ञान भवन में आयोजित एक कार्यक्रम में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार वर्ष 2024 के लिए देश के सभी क्षेत्रों से असाधारण उपलब्धियों के लिए 19 बच्चों का चयन किया गया है, जिसमें कि बिहार के मोहम्मद हुसैन को कला एवं संस्कृति के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। राष्ट्रीय स्तर के ये पुरस्कार 5 से लेकर 18 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों को बहादुरी, कला और संस्कृति, पर्यावरण, नवाचार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, सामाजिक सेवा और खेल जैसी 7 श्रेणियों में उनकी उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है। पीएमआरबीपी के प्रत्येक पुरस्कार विजेता को एक पदक, प्रमाण पत्र और एक प्रशस्ति पुस्तिका दी जाती है। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया गया? आंसर है ऑप्शन बी, नीति आयोग के द्वारा। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 भारत में नीति आयोग द्वारा जारी किया गया। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 ये संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी और ऑक्सफोर्ड गरीबी एंड मानव विकास पहल के द्वारा जारी किया जाता है। नीति आयोग के राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में गरीबों की संख्या में सबसे अधिक गिरावट दर्ज की गई है? आंसर है ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश में। 15 जनवरी 2024 को नीति आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले 9 वर्षों के दौरान 2013-14 से 2022-23 के मध्य भारत में 24.82 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले हैं। उत्तर प्रदेश में पिछले 9 वर्षों के दौरान 5.94 करोड़ लोगों के बहुआयामी गरीबी से बाहर निकलने के साथ गरीबों की संख्या में सबसे बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। नीति आयोग के द्वारा राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनु 2023 के अनुसार भारत का सबसे गरीब राज्य कौन सा है?
आंसर है ऑप्शन सी बिहार है। नीति आयोग के राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 के अनुसार भारत का सबसे गरीब राज्य बिहार और सबसे अमीर राज्य केरल है। 15 जनवरी 2024 को नीति आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले 9 वर्षों के दौरान 2013-14 से 2022-23 के मध्य बिहार में कितने करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले हैं? आंसर है ऑप्शन ए 3.77 करोड़ लोग। उत्तर प्रदेश में पिछले 9 वर्षों के दौरान 5.94 करोड़ लोग के बहुआयामी गरीबी से बाहर निकलने के साथ गरीबों की संख्या में सबसे बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। इसके बाद बिहार में 3.77 करोड़, मध्य प्रदेश में 2.30 करोड़ और राजस्थान में आठ दशमलव आठ सात सॉरी एक दशमलव आठ सात करोड़ लोग हैं। बिहार में चौथा कृषि रोड मैप किस अवधि के लिए लागू किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी दो हज़ार दो हज़ार तेईस से अट्ठाईस तक। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 18 अक्टूबर 2023 को पटना में बिहार के चौथे कृषि रोड मैप 2023 से 28 का शुभारंभ किया। बिहार में चौथा कृषि रोड मैप 2023 से 28 तक अर्थात अगले पाँच साल तक लागू रहेगा। गणतंत्र दिवस 2024 में बिहार के कितने बच्चे कर्तव्य पथ पर बिहार के लोक नृत्य झिझिया और भरतनाट्यम की प्रस्तुति दी? आंसर है ऑप्शन डी 18 बच्चे। गणतंत्र दिवस पर होने वाले परेड में इस बार पटना के 18 बच्चियों ने बिहार का मान बढ़ाया है। यह बच्चियां कर्तव्य पथ पर बिहार के लोक नृत्य झिझिया और भरतनाट्यम की प्रस्तुति दी। लोक नृत्य झिझिया के लिए 8 और भरतनाट्यम के लिए 10 बच्चियों का सिलेक्शन हुआ था। हाल ही में 17 जनवरी 2024 को सिख के दसवें गुरु गोविंद सिंह की कौन सी प्रकाश पर्व मनाया गया? आंसर है इसका ऑप्शन ए तीन सौ संतावन में। 17 जनवरी 2024 को गुरु गोविंद सिंह जी की तीन सौ संतानवे प्रकाश वर्ष मनाई गई। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें और आखिरी गुरु थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 जनवरी 2024 को बिहार के किस जिले में एफएम ट्रांसमीटर का वर्चुअल माध्यम से शिलान्यास किया? आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, मोतिहारी में, दरभंगा में और सहरसा में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 जनवरी 2024 को बिहार के मोतिहारी, दरभंगा, सहरसा और कटिहार समेत 12 राज्यों में 26 एफएम ट्रांसमीटर का वर्चुअल माध्यम से शिलान्यास किया। अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध महोत्सव इंटरनेशनल बुद्धिस्ट फेस्टिवल 2024 का आयोजन बिहार में कहाँ किया गया?
आंसर है ऑप्शन डी सॉरी गया में। अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध महोत्सव इंटरनेशनल बुद्धिस्ट फेस्टिवल 2024 का आयोजन बिहार के बोध गया के कालचक्र मैदान में आयोजित किया गया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के किस जिले में पाँच सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की लागत से निर्मित श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का लोकार्पण किया गया? आंसर है ऑप्शन ए समस्तीपुर में। बिहार के समस्तीपुर जिले के सराय सरायरंजन में पाँच सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की लागत से श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल का लोकार्पण किया गया। 500 बेड वाले इस अस्पताल में सभी आधुनिक चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध होगी। हाल ही में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री को भारत रत्न से सम्मानित किए जाने की घोषणा की है। आंसर है इसका ऑप्शन बी कर्पूरी ठाकुर को। हाल ही में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा जाएगा। बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने 1978 में सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े समूहों, अत्यंत पिछड़े वर्गों, शिक्षित महिलाओं और गरीब महिलाओं के लिए आरक्षण की घोषणा की थी। कर्पूरी ठाकुर को बिहार में जननायक के नाम से भी जाना जाता है। अब तक बिहार के चार लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है, जिसमें कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जिन्हें कि उन्नीस सौ बासठ में, बिस्मिल्लाह खां 2001 में, जयप्रकाश नारायण को 1999 और डॉक्टर वीसी राय को 1961, इतने लोग शामिल हैं। और अब इस बार जो दिया जाएगा कर्पूरी ठाकुर को। 24 जनवरी 2024 को जननायक कर्पूरी ठाकुर की कौन सी जयंती मनाई गई? आंसर है ऑप्शन बी सौवीं जयंती। 24 जनवरी 2024 को भारत रत्न जननायक कर्पूरी ठाकुर की सौवीं जयंती मनाई गई। कर्पूरी ठाकुर का जन्म 24 जनवरी 1924 को समस्तीपुर में हुआ और इनकी मृत्यु 17 फरवरी 1988 में पटना में हुई। बिहार के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2024 दिया जाएगा? आंसर है ऑप्शन ए छह व्यक्तियों को। बिहार के एक व्यक्ति को पद्म विभूषण, एक व्यक्ति को पद्म भूषण और चार व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार 2024 देने की घोषणा की गई है। बिहार के किस व्यक्ति को वर्ष 2024 का पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? आंसर है ऑप्शन बी विंदेश्वरी पाठक को। बिहार के श्री विंदेश्वरी पाठक को मरणोपरांत सामाजिक कार्य हेतु वर्ष 2024 का पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। श्री चंद्रेश्वर प्रसाद ठाकुर को पद्म भूषण पुरस्कार तथा श्री अशोक कुमार विश्वास को कला के क्षेत्र में, श्री सुरेंद्र किशोर साहित्य एवं शिक्षा पत्रकारिता के क्षेत्र में, श्री राम कुमार मल्लिक कला के क्षेत्र में और सुश्री शांति देवी पासवान एवं श्री शिवान पासवान इनको युगल रूप से दिया गया है कला के क्षेत्र में।
और इनको सम्मानित किया जाएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पंचायती राज फाइनेंस वित्त रिपोर्ट वर्ष 2022-23 के अनुसार बिहार में औसतन कितने हजार रुपये प्रति पंचायत खर्च हुआ? आंसर है ऑप्शन सी, तिरसठ हजार रुपया प्रति पंचायत। 24 जनवरी को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने साल 2022-23 की पंचायती राज संस्थाओं की वित्त रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में औसतन तिरसठ हजार रुपये प्रति पंचायत खर्च हुआ। देश की कुल दो लाख पचपन हजार छह सौ तेईस ग्राम पंचायतों को पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा राजस्व केंद्र और राज्य सरकारों से अनुदान के रूप में मिलता है। देश की पंचायतें अपने राजस्व का महज एक दशमलव एक प्रतिशत ही स्थानीय कर व अन्य शुल्क के जरिए जुटा पाती है। तमिलनाडु में आयोजित खेलो इंडिया प्रतियोगिता में 1500 मीटर दौड़ में बिहार की दुर्गा कुमारी ने कौन सा पदक जीता? आंसर है ऑप्शन ए, स्वर्ण पदक। तमिलनाडु में चल रहे खेलो इंडिया गेम्स 2023-24 में 1500 मीटर दौड़ प्रतिस्पर्धा में बिहार की बेटी दुर्गा सिंह ने स्वर्ण पदक जीतकर बिहार को गौरवान्वित किया। स्वर्ण पदक जीतने के साथ ही दुर्गा ने 4 मिनट 29 सेकंड में दौड़ को पूरा कर पिछला रिकॉर्ड तोड़ते हुए खेलो इंडिया गेम्स का नया राष्ट्रीय कीर्तिमान स्थापित किया। बिहार के किस मंत्रालय द्वारा नीतीश डिवाइस लॉन्च किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी, बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा। बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण BSDMA ने नीतीश यानी कि novel initiative technological intervention for safety of human lives यानी कि नीतीश डिवाइस लॉन्च किया है, जो किसानों और आम लोगों को समय पर अलर्ट प्रदान करने के लिए डिवाइस है। यह तकनीक विशेष रूप से तड़ित बाढ़, ग्रीष्म लहर और शीतलहर को लक्षित करती है। नीतीश डिवाइस को भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी पटना के सहयोग से प्रस्तुत किया गया है। हाल ही में किस बिहार के सॉरी हाल ही में किसने बिहार का शिक्षा मंत्री का पदभार संभाला है? आंसर है ऑप्शन बी, श्री विजय कुमार चौधरी ने। देश का पहला तांबे के आवरण वाला बापू टावर कहाँ बनाया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, पटना में। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित देश का पहला सबसे बड़ा बापू टावर पटना बिहार में बनाया गया है। इसके लिए भवन निर्माण विभाग और निर्माण एजेंसियां तैयारियों को अंतिम रूप दे रहा। करीब 45 करोड़ रुपए की लागत से बनी बापू टावर पटना के गर्दनी बाग में स्थित है। इस टावर की ऊंचाई 120 फीट है। यह छह मंजिली टावर है। यह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ड्रीम प्रोजेक्ट माना जा रहा है।
तो ये थे बिहार से रिलेटेड एग्जाम के लिए बिहार से रिलेटेड करंट अफेयर्स की वीडियो। आई होप कि वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो हमेशा की तरह लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। धन्यवाद।